हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे करेला भुर्जी एक कढ़ाई में हम एक बड़ा चम्मज सर्चों का तेल डालेंगे गरम होने के बाद आधा चोटा चम्मज जीरा डालेंगे जीरा चटकने के बाद हम डालेंगे एक चोटा चम्मज सौंफ ये देखे करेले को मैंने यहा फ्लेम में रखेंगे और इस तरीके से पलटते रहेंगे अब गैस की फ्लेम हम लो कर देंगे और मिलाएंगे इसमें मसाले आधा छोटा चमज हल्दी पाउडर नमक स्वादा नुसार दो बारी कटीवी हरी मिर्च फिर से इन सब को मिलाते रहेंगे दो से तीन मिनट हम इसको इस तरीके से पकाएंगे और बीज-बीज में घुमाते रहेंगे ये देखे करेला अब पकने लगा है इसका कलर भी चेंज हो गया है अब यहाँ पर हम इसमें मिला लेंगे आधा चोटा चमस गरम मसाला और एक चोटा चमस अमचूर पाउडर इस तरीके से करेला बनाने से कड़वा बिलकुल नहीं लगता है और खाने में बहुती स्वादिश्ट और बनाने में बहुती आसान तो यह लेजे हमारी करेला भुर्जी तयार है